Namskar doston, स्वागत है आपका Techno Defense Update पे। तो दोस्तों, Bharat twin engine deck based fighter jet को बना रहा है और इस साल इसके लिए तेरह हज़ार करोड़ के जो फंड है उनको भी एलोकेट कर दिया जाएगा। तो ये पहले से ही 4.5 प्लस जनरेशन का एयरक्राफ्ट होगा, यानी कि आप इसे Rafale के F4 variant से भी एडवांस मान सकते हैं। लेकिन अब इसको और ज़्यादा घातक और साथ में इफेक्टिव बनाने के लिए इसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का तो यूज़ किया जाएगा, लेकिन अब ये अपने साथ जो ड्रोन्स है उनको भी ऑपरेट करने में कैपेबल होगा, जिससे कि जो दुश्मन के एयर डिफेंस सिस्टम से लेस एरिया या फिर शिप होंगे वहाँ पर जो tedbf है उसे डायरेक्ट नहीं घुसना पड़ेगा। वहाँ पर पहले इसके साथ जो स्टेल्थी ड्रोन्स होंगे वे स्ट्राइक करेंगे। वे पहले दुश्मन के एयर डिफेंस सिस्टम को डिस्ट्रॉय करने के बाद जो tedbf है उसके लिए रास्ता साफ करेंगे, जहां पर जो हमारा twin engine deck based fighter jet है वो अपने हैवी वेपन से अगर कोई शिप हुई या फिर ग्राउंड टारगेट हुआ उनको डिस्ट्रॉय कर सकेगा। और इसी के साथ अगर आप बात करें कि अभी के लिए भारत कौन-कौन से स्टेल्थी ड्रोन्स के ऊपर काम कर रहा है, तो देखिए दोस्तों, उसमें सबसे पहले तो आ जाता है ओरा, यानी कि डीआरडीओ का घातक, और इसके बाद आ जाता है एचएएल का कैट्स वॉरियर। तो इन दो स्टेल्थ ड्रोन्स के ऊपर जो मेजर ड्रोन है उनके ऊपर भारत काम कर रहा है और इस सब के अलावा भी दूसरे काफ़ी सारे जो प्रोजेक्ट हैं उनके ऊपर काम किया जा रहा है। और इन सब से हटके एक नया प्रोजेक्ट यानी कि फूफा, जिसे फ्यूचरिस्टिक फाइटर जेट के नाम से जाना जा रहा है, तो दोस्तों ये भी अभी कुछ दिन पहले जो है सुर्खियों में आया था। लेकिन अगर आप बात करें इसकी वेपन्स की जो कैरिंग कैपेसिटी होगी तो वो लगभग दो टन तक बताई गई है। तो इस हिसाब से ये लगता है कि ये फाइटर जेट ना हो करके ये एक एडवांस यूसीएवी होगा, तो इसको भी tedbf के साथ जो है यूज़ किया जा सकता होगा। और इस सब के साथ tedbf के साथ भारत उस एलिट क्लब में परमानेंट शामिल हो जाएगा जहां पर जो है वे देश शामिल है जो कि नेवल फाइटर जेट बना चुके हैं। और जो tedbf है वो मौजूदा J fifteen, Sukhoi thirty three, MiG twenty nine K, F A eighteen super hornet और इस सब के अलावा Rafale एफ फोर से कहीं ज़्यादा एडवांस होगा। और इसी के साथ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और ड्रोन से इसको और ज़्यादा घातक बनाया जा सकता होगा। तो दोस्तों इसके बाद अगर हम बात करें अपनी अगले अपडेट की तो वो है धरती के एकमात्र सुपर पावर को लेकर के। तो दोस्तों जो इस सुपर पावर के एक सो कॉल्ड नेता है जो कि दुनिया के सबसे ज़्यादा पावरफुल नेताओं में से एक है, यानी कि शेख रशीद, तो इन्होंने बताया कि तेईस मार्च को जो कि पाकिस्तानी दिवस होता है तो वहाँ पर लगभग 25 J-10c लड़ाके तैयारे जो हैं फ्लाई करेंगे और ये इस दुनिया की अब तक की सबसे बड़ी सेरेमनी होगी। और इस सब के अलावा ये जो 25 लड़ाके तैयारे हैं ये लगभग एक स्क्वाड्रन के आसपास होंगे। तो ये जो नंबर है ये पूरी दुनिया को हैरान कर देता है, नासा वाले सो नहीं पा रहे हैं। तो पाकिस्तान ने J-10c को खरीदने का फैसला तो किया है, लेकिन पहले इस डील की जो कीमत है वो चार पॉइंट दो से लेकर के 4.5 यानी कि 4.2 से लेकर के 4.5 बिलियन यूएस डॉलर तक बताई जा रही थी। लेकिन अब जैसे ही ये डिसीजन और ज़्यादा मेक श्योर हो गया है कि हम इस डील को करेंगे, तो इसके ऊपर जो चाइना और साथ में पाकिस्तान है दोनों ने कोई भी जानकारी नहीं दी है कि इसकी कॉस्ट कितनी होने वाली है। तो हो सकता है कि चाइना यहाँ पर थर्ड डिग्री का इस्तेमाल करे इनसे पैसे वसूलने के लिए, और इसके बाद चाइना और साथ में पाकिस्तान के जो बोट्स हैं जो कि पी एल फिफ्टीन मिसाइल को मीटियोर से ज़्यादा एडवांस बताते थे और इसकी जो रेंज है वो 300 किलोमीटर से ज़्यादा क्लेम करते थे, लेकिन बाद में ये धीरे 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 250 पे आ गई, 250 से 200 पे, 200 से 180 पे, और लास्ट में चाइना ने इसको 145 किलोमीटर पर अटका दिया। तो ये जो 25 एयरक्राफ्ट हैं इतनी जल्दी इनको पाकिस्तान को मिलना, तो अभी ये नहीं पता है कि ये डायरेक्ट जो पाकिस्तान की अनारकली एयरफोर्स है उसमें शामिल होंगे या फिर ये केवल J-10C के वो वेरिएंट है जिसे जस्ट सेरेमनी के लिए पाकिस्तान में दिखाया जाएगा। तो दोस्तों ओवरऑल आप सबका दोनों अपडेट के ऊपर क्या कहना है कमेंट सेक्शन में बताइएगा। साथ में वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा ताकि आपको ऐसे ही वीडियोस मिलते रहे। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।
हम तो हो गए जमा, धीरे धीरे था लम्हा, अब तो होना है वही जो बनाए जाना। हम तो हो गए जमा, धीरे धीरे था लम्हा, अब तो होना है वही जो बनाए जाना।